Hello friends, welcome to Geeta's tips. यदि थोड़ा सा ही पैदल चलने पर आपकी सांस फूलने लगती है, जीना चढ़ने पर, अधिक परिश्रम करने पर या फिर धूल मिट्टी वाला काम करने पर आपकी सांस फूलने लगती है, यही लगता है कि अब बैठ जाएं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का है। आज हम सांस फूलने की समस्या से निपटने के लिए तीन घरेलू उपाय लेकर आए हैं, जिनके प्रयोग से इस समस्या से पूरी तरह से छुटकारा पाया जा सकता है। तो वीडियो देखने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो पहले हम सांस फूलने की समस्या के कारण जान लेते हैं। यदि आपका वज़न बहुत ज़्यादा है, आपने शारीरिक क्षमता से अधिक कोई मेहनत वाला काम कर लिया है, आपको धूम्रपान करने की लत है, छोटी-छोटी बातों पर आप अत्यधिक चिंता करने लगते हैं, बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं या फिर वातावरण में बहुत ज़्यादा प्रदूषण है, तो आपको सांस फूलने की समस्या हो सकती है। तो यदि आप इन बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी जीवन शैली में परिवर्तन लाते हैं तो काफ़ी हद तक इस समस्या से बच सकते हैं। तो अब चलिए इससे बचने के कुछ घरेलू नुस्खे देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ये तुलसी है। तुलसी के बारे में तो सभी जानते हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, गले में दर्द, बदन दर्द, सभी में ये रामबाण की तरह काम करती है। तो ये हमने काफ़ी सारी तुलसी की पत्तियाँ ले ली हैं, इन्हें अच्छे से धो लिया है। ज़्यादातर घरों में दो प्रकार की ही तुलसी लगाई जाती है, रामा और श्यामा तुलसी। तो हमने ये सारी की सारी श्यामा तुलसी की पत्तियाँ ही ली हैं, क्योंकि श्यामा तुलसी में मेडिसिनल प्रॉपर्टी काफ़ी ज़्यादा होती है। पहचान के लिए बता दूं कि रामा तुलसी ग्रीन कलर की होती है और श्यामा तुलसी के पत्ते नीचे से तो ग्रीन ही दिखते हैं, पर ऊपर से डार्क ब्राउन दिखाई देते हैं। तो एक पैन में हम एक गिलास पानी गर्म करते हैं। जैसे ही पानी बॉयल होने लगेगा, हम इसमें गिन कर दस तुलसी की पत्तियां डाल देंगे और इन्हें करीब दो मिनट तक अच्छे से बॉयल कर लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको सांस फूलने की प्रॉब्लम नहीं भी है तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं, नॉर्मल सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे। तो दो मिनट बॉयल करने के बाद हम गैस बंद कर देते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे छान लेंगे।
ये देखिए, तुलसी का पूरा अर्क पानी में आ गया है। इसका कलर भी ग्रीन टी के जैसा हो गया है। हमने एक गिलास पानी लिया था और ये टू थर्ड के करीब बचा है। अब इस पानी को दिन में दो बार आधा आधा पीना है, सुबह सुबह और रात में सोने से पहले, यानी कि आधा सुबह पीना है और आधा रात में पीना है, पर पीना गर्म ही है। आप चाहें तो सुबह और रात के लिए इकट्ठा दस पत्तियों का पानी बना लें या फिर दिन में दो बार पाँच पाँच पत्तियों का पानी बनाकर पी लें। ऐसा करने से सांस लेने की बंद नलियाँ तुरंत खुल जाती हैं और आराम मिल जाता है। इस पानी से भाप लेना भी फ़ायदेमंद होता है। अब दूसरा उपाय, ये दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे छील कर धो लिया है और ये कुछ श्यामा तुलसी की पत्तियाँ नाप से देखें तो ये लगभग एक मुट्ठी पत्तियाँ हैं। इन पत्तियों को हमें ग्राइंड करना है। आप चाहें तो इस नुस्खे को खलबट्टे से भी बना सकते हैं। अब इस अदरक को भी इसी में काट देते हैं। सर्दी जुकाम, गले संबंधित समस्याओं में ये अदरक बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अब हम इसे बारीक पीस लेते हैं। तो ये हमने इसे बिना पानी डाले जितना बारीक हो सकता था उतना बारीक पीस लिया है। ये नुस्खा आप इकट्ठा बनाकर हफ्ते भर के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब यदि किसी को सांस फूलने की समस्या है तो बस बहुत थोड़ा सा ये मिक्सचर लेना है और आधा चम्मच इसमें शहद मिलाना है। सांस की समस्या में शहद भी बहुत फ़ायदा करता है। आप चाहें तो गर्म पानी में शहद डालकर इसकी भाप भी ले सकते हैं, बहुत फ़ायदा मिलता है। तो बस अब ये आपकी मेडिसिन तैयार है। इसे सुबह शाम दो बार चाट लें और इसे लेने के बाद आधे घंटे तक कुछ न खाएं पिएं। बहुत ही कारगर नुस्खा है। और यदि आप इसे बच्चों को देना चाहते हैं और बच्चे इस तरह से कुटी हुई अदरक तुलसी लेने में असमर्थ हैं तो इसे इस तरह से छन्नी में डालकर दबा दें। बहुत आराम से इसका अर्क निकल आता है। हमें इस अर्क की बस तीन चार बूंदें ही चाहिए होती हैं। अब इसमें आधा चम्मच शहद मिला देते हैं। एक उंगली से इसे मिक्स कर देंगे और इस तरह से आप इसे छोटे बच्चों को भी चटा सकते हैं। सांस की बंद नलियाँ खुल जाती हैं और तुरंत आराम मिल जाता है। और अगर आपका ये नुस्खा ज़्यादा बन जाए या फिर अर्क निकालने के बाद जो खोझर बचता है उसे आप चाय बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। है तो ये अदरक और तुलसी ही। अब ये तीसरे नुस्खे के रूप में हमने ये छिली हुई लहसुन की कलियाँ ली हैं। यदि आप लहसुन खाते हैं तो इस नुस्खे का प्रयोग करके भी सांस फूलने की समस्या से बचा जा सकता है।
इसके लिए लहसुन की दो कलियों को खूब अच्छे से बारीक कूट लेना है। लहसुन की तासीर गर्म होती है। इसके प्रयोग से सर्दी जुकाम नहीं होता, गले में बलगम और छाती में कफ नहीं जमने पाता, तो सांस फूलने की समस्या भी नहीं होती। तो हमने इसे कूट लिया है। अब एक पैन में एक गिलास पानी गर्म करना है और उसमें ये कुटा हुआ लहसुन डाल देना है। इसे अच्छी तरह से करीब दो मिनट तक बॉयल करना है। आप चाहें तो इसमें एक चुटकी काला नमक भी ऐड कर सकते हैं। दो मिनट बॉयल करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे छान लेंगे। इतनी औषधि का प्रयोग आपको दो बार में करना है। आधा सुबह खाली पेट और आधा रात में सोने से पहले। इसे पीने के बाद आधे घंटे तक कुछ न खाएं पिएं और इसे हल्का गुनगुना ही थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके पीना है। सांस फूलने की समस्या में ये नुस्खा भी बहुत ही कारगर है। ये नुस्खा वज़न कम करने में भी बहुत हेल्प करता है। प्रेग्नेंट लेडीज़ इसे प्रयोग करने से पहले अपने गायनकोलॉजिस्ट से ज़रूर कंसल्ट कर लें। बहुत थोड़ी मात्रा में लगभग एक चौथाई कप इसे बच्चों को भी दिया जा सकता है। इसके अलावा सांस फूलने की समस्या में कुछ विशेष बातों का ज़रूर ध्यान रखें। अधिक मात्रा में केले का सेवन ना करें, ठंडी तासीर वाली चीज़ें खाने से बचें, पानी हल्का गर्म ही पिएं, प्रदूषित हवा से बचें, मास्क का प्रयोग करें, धूल मिट्टी के कामों से बचें और धूम्रपान से तो बिल्कुल ही दूर रहें। और अगर समस्या बहुत ही ज़्यादा गंभीर है तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। उपयोगी लगे तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.